नमस्कार, News1 India में आप सभी का स्वागत। आपके साथ मैं अर्चना कौशल। आप देख रहे हैं देवभूमि। शुरुआत करेंगे बड़ी खबर के साथ। ईवीएम पर कांग्रेस के सवाल पर सांसद महेंद्र भट्ट ने कटाक्ष किया है। उन्होंने कहा है कि कांग्रेस के दावों और वादों को जनता समझ चुकी है। मोदी सरकार के विकास कार्यों को जनता समझ चुकी है। इसको लेकर जो है तमाम सवाल उठाए गए हैं। और एक उसी के साथ तस्वीरें आपको दिखा दें आज का दिन, क्योंकि नवमी पर तमाम पूजा विधि विधान से की जाती है, तो इस बीच मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी भी पूजा अर्चना करते हुए नजर आए। kanya pujan किया गया, तस्वीरें आपको दिखा रखे हैं। और प्रदेशवासियों को नवमी और दशहरे की शुभकामनाएं दी गई। मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने शारदीय नवरात्र की नवमी के पावन अवसर पर मुख्यमंत्री आवास में विधि विधान के साथ पत्नी गीता धामी और बच्चों के साथ kanya pujan किया। उन्होंने नौ दुर्गा के प्रतीक नौ कन्याओं को भोजन करवाया। मुख्यमंत्री ने निर्मल बुद्धि और अष्ट सिद्धियों की प्रदाता मां सिद्धिदात्री से प्रदेश और प्रदेशवासियों की सुख समृद्धि की कामना भी की। तस्वीरें आपको दिखा रखे हैं। kanya pujan करते हुए Uttarakhand के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और उनकी पत्नी, उनके बच्चे आपको नजर आ रहे होंगे, क्योंकि आज नवमी पर मां के नौ रूपों की पूजा की जाती है, तो कहीं ना कहीं नौ कन्याओं का पूजन कर इस पूजा को संपन्न किया जाता है, क्योंकि नौ कन्याओं को नौ माह का रूप माना जाता है। और उसी के साथ आज मुख्यमंत्री ने भी पूजा अर्चना करते हुए, kanya pujan करते हुए प्रदेशवासियों की सुख समृद्धि की कामना की है। और जो तस्वीरें kanya pujan के दरमियान के सामने आई वो भी आपको दिखा रहे हैं। नवमी पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने विधि विधान के साथ kanya pujan किया है। ये तस्वीरें आप देखिए, मुख्यमंत्री kanya pujan करते हुए नजर आ रहे हैं। सह परिवार, उनकी पत्नी, उनके बच्चे भी इस kanya pujan के समय उनके साथ मौजूद रहे। उन्होंने भी इस पूजा में उनका पूरा साथ दिया, मिलकर पूजा की गई, kanya pujan किया गया। तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं। तो नवमी पर मुख्यमंत्री धामी ने विधि विधान के साथ ये kanya pujan किया है। मुख्यमंत्री ने मां दुर्गा के नौ स्वरूपों का आशीर्वाद लिया है। कन्याओं को जो है आज भोज करवाया गया। तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। और इसी के साथ मुख्यमंत्री ने देशवासियों को दशहरे की शुभकामनाएं भी दी हैं।